गाईज मुझे एक कमेंट देखने को मिल रहा था जैसे सत्वीर बीपी 3 इनका कहना है कि भाई मेरा मेल रेबिट बहुत डरता है मेरे पास नहीं आता है और खाना भी अपनी मर्जी से ही खाता है प्लेज रिपलाई और जस्मीत का और इनका कहना है कि भाईया मेरे पास 5 खरगोस हैं सभी मज़से डरते हैं और गोद में उठाने पर फट पटाते हैं पंजे मारते हैं क्या करूँ मैं उन्हें कैसे गोध में उठा सकती हूँ बहुत मन करता है प्लीज रिपलाई दें आप वीडियो बना कर बताएं प्लीज प्लीज भाईया तो गाईज आज हम लोग इस वीडियो में यही सब कुछ कम्पलीटली देखने और जानने वाले हैं कि खरगोस आखिर अपने आनर से बहुत ज़्यादा डरते क्यों हैं और उन्हें अपने पास आता देखकर भागने क्यों लग जाते हैं और खरगोस गोध में भी क्यों नहीं आते हैं उन्हें अपने गोध में कैसे उठाएं उनका डर कैसे दूर करें क्यों अपने आनर से जरा भी ना डरे और उनके आस पासी आकर बैटा रहे तो गाईज अगर आप भी एक पेट रैविट लवर हैं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखें जिससे आप भी इजली अपने रैविट को बांड कर पाएंगे और उसको गोद में उठा कर आप उ आप में बेल आइकन प्रेस करके आल पर कर लीजिये जिससे हमारे वीडियो की हर अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे क्योंकि गाईज मैं खरगोष से सम्मंदित वीडियो जी बनाता हूं और आपको हमेशा यहां खरगोष के बारे में कुछ ना कुछ नहीं जानकारी जरूर मिलेगी जो आपको आपके खरगोष को मैनेज करने में काफी हिल्प भी करेगी तो चलिए गाईज ज्यादा बाते ना करते हूं यह सीधा में मुद्धे पर आते हैं और आज की वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों सबसे पहले हमें फटाफट जान लेते हैं कि आखिर खरगोष अपने आनर से डरते क्यों हैं उसके बाद हम जानेंगे कि खरगोष के अंदर का डर कैसे एजी तरीके से दूर किया जाता है उससे कैसे अपने पास बुलाया जाता है गाईज अगर घर पर नया रैविट लाया जाता है तब वो अंजान होने की वज़े से बहुत ज़्यादा घर के सभी लोगों से डरता है त्योंकि आप सभी को तो पता ही है कि खरगोष क्यूट और प्यारा होने के साथ-साथ एक बहुत ही डरपोग जानवर भी होता है गाईज अगर आपके पास एक से ज़्यादा खरगोश हैं और वो हमेशा एक साथ ही रहते हैं और उन्हें आप टाइम कम दे पाते हैं तब भी वो आपके आने पर आपसे दर कर भागने की कोशिस करते हैं गाईज अगर आप जहां खरगोश को रखते हैं वहाँ बहुँ ज़्यादा सोर सराबा होता है या आप उसे तेज आवाज में बुलाते हैं डराते हैं या फिर किसी भी चीज की ट्रेनिंग हो गएरा के लिए टार्चर करते हैं तब भी वो आपको देखकर भागने की ही कोश ज़्यादा है और गाईज अगर बात करते हैं कि अगर खरगोश आपको देखकर दूर भागता है आपके गोद में उठाने पर काटता है तो क्या करना चाहिए गाईज अगर आप उसकी मन पसंद की चीज़े अपने हाथ से खिलाना है, गाईज अगर आप उसकी मन पसंद की चीज़े अपने हाथ से daily खिलाते हैं तब वो easily आप ठरस्ट करने लगेगा, और आप से जरा भी नहीं डरेगा, फिर आप उसे अपने हिसाब से manage कर पाएंगे, गाईज आप जहां तक हो सकें उसे ज़्यादा से ज़्यादा टाइम दें आप उसके आँखों के सामने रहें या उसे अपने पास रखें जिससे वो आपको पास देखकर धीरे धीरे आप पर पूरा ट्रस्ट करने लगेगा नमर थिरी ज़्यादा खरगोस होने पर उन्हें खुद ही खाना देना गाईज अगर आपके पास एक से ज़्यादा खरगोस है तब आप उन्हें खुद ही हर टाइम खाना देने की पूरी कोशिस करें जिससे आपको देख करो बार बार खुद ही आप पर भरोसा करने लगेग और रेविट से रिलेटेड आपका कोई भीडा उठो तो आप हमें हमारे इंस्ट्राग्राम पर मैसेज करें हम आपको देर सबेर वहां रिपलाई देने की आपकी हेल्प करने की पूरी कोशिश करेंगे वो भी पिरी में तो चलिएगा आज मिलते हैं किसी और वीडियो में खरगोश से सम्बंदित किसी और नई जानकारी के साथ तब तक के लिए जय हिंद